हेलो दोस्तों, कैसे हो? आशा करते हैं सभी लोग ज़बरदस्त होंगे और तैयारी आप लोगों की मस्त चल रही होगी। तो इस वीडियो में आप लोगों के लिए जीके के 50 क्वेश्चन लेके आए हैं, जो कि आप आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पुलिस, दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हो या एमटीएस की तैयारी कर रहे हो या एसएससी जीडी की या रेलवे की या, या अन्य किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जिसमें जीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये वीडियो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। जो स्टूडेंट उत्तर प्रदेश पुलिस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी ये इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला, और दिल्ली पुलिस वालों के लिए, क्योंकि उत्तर प्रदेश पुलिस में 40 क्वेश्चन जीके के आते हैं, दिल्ली पुलिस में 50 क्वेश्चन जीके में जीके के आते हैं, एसएससी जीडी में 25 आते हैं। बाकी जो एग्जाम होते हैं उनमें कम क्वेश्चन आते हैं पुलिस, और दिल्ली पुलिस में ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं जीके के, क्योंकि दिल्ली पुलिस में 50 क्वेश्चन आते हैं और उत्तर प्रदेश पुलिस में 40 क्वेश्चन आते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहने वाले आप लोगों के हैं और आप लोग अपना टेस्ट भी लगा सकते हो कितने क्वेश्चन आप कर पा रहे हो। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता किस काल की सभ्यता मानी जाती है? तो सिंधु घाटी सभ्यता जो किस काल की सभ्यता मानी जाती है? तो कांस्य काल की जो है ये सभ्यता मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सियादवाद किस धर्म के दर्शन का मूल आधार है? तो सियादवाद किस धर्म के धर्म के दर्शन का मूल आधार है, तो ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, जैन धर्म से संबंधित है। सियादवाद किस धर्म के दर्शन का मूल आधार है? तो ये जैन धर्म का है। और ये आपसे पूछा जाता है, श्वेतांबर और दिगंबर पूछा जाता है, तो ये भी जैन धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीन है, क्वेश्चन नंबर तीन है, इसमें क्या पूछा जा रहा है तीन में? क्वेश्चन नंबर तीन है, अशोक के किस शिलालेख में उसकी कलिंग विजय का वर्णन है? तो अशोक के किस शिलालेख में उसकी कलिंग विजय का वर्णन है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, इसमें जो तेरहवां उसका शिलालेख है उसमें जो है कलिंग विजय का वर्णन है। और आप लोगों को बता दें, अशोक के शिलालेख को सर्वप्रथम सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? तो ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो अठारह सौ अठारह सौ सैंतीस में सबसे पहले जेम्स जेम्स प्रिंसेप ने इसके जो है शिलालेख को सबसे पहले अशोक के शिलालेख को जो है पढ़ा था। ये भी एग्जामों में पूछा जाता है। और भारत में सबसे पहले जो है शिलालेख का जो है निर्माण किसने किया था? तो ये भी किसने किया था? अशोक ने ही किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, शिलालेख में कलिंग विजय का वर्णन है, तो इसके तेरहवें शिलालेख में वर्णन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है चार, चार में क्या है, सल्तनत कालीन किस किस सुल्तान ने सर्वप्रथम किसानों पर सिंचाई कर तथा ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया था? तो किसने लगाया था? सल्तनत कालीन किस सुल्तान ने सर्वप्रथम किसानों पर सिंचाई कर और ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, चौथे का जो राइट आंसर हो जाएगा फिरोज तुगलक ने लगाया था, इसका सी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर है पाँच। पाँच में क्या है? क्वेश्चन नंबर पाँच है, पाँच में निम्न में से किसके शासनकाल को वास्तुकला की दृष्टि से स्वर्ण काल कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है स्वर्ण काल? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, पाँचवें का जो राइट आंसर हो जाएगा शाहजहाँ को। इसने बहुत सारी बिल्डिंगें बनवाई थी अपने शासनकाल में, इसीलिए इसके जो है शासनकाल को वास्तुकला की दृष्टि से स्वर्ण युग कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शाहजहाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है छः, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का तात्कालिक कारण क्या था? तो इसमें क्या कारण था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, सैनिकों द्वारा चर्बी युक्त कारतूस का प्रयोग। तो सैनिकों द्वारा जो इसका अठारह सौ सत्तावन क्रांति का मुख्य कारण था, क्योंकि चर्बी युक्त जो कारतूस का प्रयोग किया जाता था राइफल में, तो इसका मुख्य कारण था। और उससे ये भी क्वेश्चन पूछा जाता जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जो है गवर्नर कौन था, तो लॉर्ड कैनिंग था। ये भी आपके एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, तो लॉर्ड कैनिंग था उस समय कौन गवर्नर, ये भी आप लोग याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात है। सात में क्या है, मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये मीनाक्षी मंदिर आपको बताना है कहाँ स्थित है। तो सातवें का जो राइट आंसर हो जाएगा मीनाक्षी मंदिर जो है ये कहाँ, मदुरई में स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, मदुरई में स्थित है मीनाक्षी मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ है, कठपुतली। कठपुतली किस राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है? तो कठपुतली किस राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ये राजस्थान का जो है कठपुतली जो है प्रमुख लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ है, भारत सरकार द्वारा दिए जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। तो भारत सरकार द्वारा दिए जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? तो इसमें से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला सही हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। और भारत सरकार द्वारा जो दिया जाता है भारत रत्न जो है सर्वोच्च पुरस्कार है, तो इसका इनमें से कोई ऑप्शन नहीं है, तो भारत रत्न इसका राइट आंसर हो जाएगा सर्वोच्च पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस है, दस है lady, lady with the lamp किसे उपनाम दिया गया है? तो ये आपको बताना है लेडी विद the lamp किसे नाम दिया गया, उपनाम जो है किसे दिया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दसवें का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्लोरेंस नाइटिंगेल। जो फ्लोरेंस जो है नाइटिंगेल, इसको क्या नाम दिया गया है? लेडी विद the lamp उपनाम दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर है ग्यारह। ग्यारह में क्या है, विश्व प्रसिद्ध खजुराहो के मंदिर किस राज्य में स्थित हैं? तो खजुराहो के मंदिर जो है किस राज्य में स्थित हैं, तो ये आपको बताना है। खजुराहो मंदिर जो है स्थित, इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश राज्य में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर है बारह। बारह में क्या है, भारतीय गेंडे कहाँ पाए जाते हैं? तो भारतीय जो गेंडे हैं मतलब किस उद्यान में पाए जाते हैं, तो ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, बारह का जो राइट आंसर हो जाएगा, ये काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में जो है गेंडे पाए जाते हैं। इस प्रकार से आपसे क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि एक सींग वाले गेंडे कहाँ पाए जाते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। ये कहाँ है? असम में पड़ता है, ये भी आप लोग याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह है। तेरह में क्या है? क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किन पहाड़ियों पर उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं? तो किन पहाड़ियों पे जो है उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं? तो तेरह का जो राइट आंसर हो जाएगा, तेरह का जो राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कोई नहीं राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका right answer option number D हो जाएगा, जो है उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। तो इनमें से किसी में नहीं पाए जाते। पश्चिमी घाट में जो है, पश्चिमी घाट के ढलानों में जो है उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। वहीं बात की जाए अंडमान निकोबार में भी पाए जाते हैं, और बात की जाए पूर्वी उत्तर क्षेत्र में भी ये पहाड़ियों पर उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। तो इसका right answer number option number D हो जाएगा। अंडमान निकोबार में पाए जाते हैं उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन, और पश्चिमी ढाल पर पाए जाते हैं। और अगर वहीं बात की जाए पूर्वी उत्तर क्षेत्र में पहाड़ियों पर ये वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह है। चौदह में क्या है? वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन निम्न में से में से किस में अधिक होता है? तो किसमें अधिक होता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा समताप मंडल, ऑप्शन नंबर बी सही राइट आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह है। वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारे चैनल पर एजुकेशनल वीडियो आपको मिलते रहेंगे, जो भी लेटेस्ट नौकरियां निकलती सबसे पहले जानकारी दी जाती है। क्वेश्चन नंबर सोलह है। सोलह में क्या है? सूर्य से पृथ्वी की दूरी है। तो मतलब आपको सूर्य से पृथ्वी तक की दूरी कितने किलोमीटर ये बताना है आपको। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। एक सौ उनचाल, एक सौ उनचास मिलियन किलोमीटर जो है सूर्य से पृथ्वी तक की दूरी है। इसका right answer option number A सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं आप लोगों के एग्जाम में, ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं पूछे गए हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह है। सोलह में क्या है? Rocky, Andes, Atlas, Alps, Himalaya आदि किस प्रकार के पर्वत हैं? तो यहाँ पर जो एंडीज है, एटलस है, रॉकी है, आल्प्स है, हिमालय है आदि किस प्रकार के पर्वत हैं? तो ये किस प्रकार के पर्वत है? बलित पर्वत के उदाहरण हैं। तो इसका right answer option number A सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह है। क्वेश्चन नंबर सत्रह में क्या है? विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा। तो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा आपको बताना है, सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? तो सत्रह का जो राइट आंसर हो जाएगा, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है गंगा ब्रह्मपुत्र नदी का डेल्टा है। Option number C right answer हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर है अठारह। अठारह में क्या है? क्वेश्चन नंबर अठारह है, भारत में राष्ट्रीय आय समकों का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? मतलब राष्ट्रीय आय के सन्मुखों का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? तो राष्ट्रीय आय का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो है, ऑप्शन नंबर इसका आंसर डी वाला सही हो जाएगा। जो है राष्ट्रीय आय का आकलन केंद्रीय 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 सांख्यिकी संगठन द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है। उन्नीस में क्या भारत में प्रच्छन्न बेरोजगारी बेरोजगारी सामान्य दिखाई देती है। तो भारत में जो प्रच्छन्न बेरोजगारी है ये किस सेक्टर में दिखाई देती है? तो इसका राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कृषि क्षेत्र में दिखाई देती है। कौन सी? प्रच्छन्न बेरोजगारी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बीस है। बीस में क्या है? बीस है भारतीय योजना निर्माण के उद्देश्य हैं। तो भारतीय योजना निर्माण के उद्देश्य बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, तो इसमें ये क्वेश्चन थोड़ा गलत टाइप हो गया है, ये क्वेश्चन काट देते क्योंकि यहाँ पर जो ऑप्शन दूसरे के क्वेश्चन के डाल दिए गए हैं तो ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा, इसको कट कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, इसको छोड़ देते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, भारत का वित्तीय वर्ष प्रारंभ होता है। तो भारत का जो वित्तीय वर्ष है कब से प्रारंभ होता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा एक अप्रैल से प्रारंभ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सार्वजनिक वितरण प्रणाली का लक्ष्य है। तो सार्वजनिक वितरण जो है प्रणाली है, इसका लक्ष्य क्या है? तो सार्वजनिक जो है वितरण प्रणाली का जो लक्ष्य हो जाएगा, इसका राइट आंसर उपरोक्त सभी हो जाएगा। इसमें क्या हो जाएगा? गरीबों को खाद्य सुरक्षा उपलब्ध कराना और जमाखोरी एवं कालाबाजारी रोकना, व्यापारियों द्वारा अधिक मूल्य के के मूल्य लिए जाने से रोकना, उपरोक्त ये सभी हो जाएगा। सार्वजनिक जो है पब्लिक जो है सेक्टर में जो क्या हो जाएगा, ये सभी हो जाएगा, यानी कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली का लक्ष्य ये सभी हो जाएगा। आपका right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर है तेईस। तेईस में क्या हो जाएगा? तेईस में है संविधान के किस किस संशोधन अधिनियम के द्वारा छः से चौदह वर्ष के सभी बच्चों के लिए शिक्षा शिक्षा का अधिकार को मूल अधिकार बनाया गया है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो है ऑप्शन नंबर बी वाला सही हो जाएगा। छियासीवां संविधान संशोधन के द्वारा जो है, छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा जो अधिकार को मूल अधिकार बनाया गया है, जो है छः से चौदह वर्ष के सभी बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार, शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस है। चौबीस में क्या है? दल बदल, दल बदल से संबंधित प्रावधान किस अनुसूची अनुसूची में रखे गए हैं? तो ये दसवीं अनुसूची में रखे गए दल बदल से संबंधित, ये भी अनुसूची कई बार पूछी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगर आपसे पूछा जाए कि भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं तो बारह अनुसूचियां हैं, ये भी आप लोग याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर है पच्चीस। पच्चीस में क्या है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश किस आयु तक अपना पद धारण कर सकते हैं? तो कब तक ये धारण कर सकते हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो है सी सही हो जाएगा, बासठ वर्ष तक की आयु तक। क्वेश्चन नंबर है छब्बीस। छब्बीस में क्या है, लोकसभा का विघटन कौन कर सकता है? तो लोकसभा का विघटन कौन कर सकता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो है ये सही हो जाएगा, राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, वर्तमान में भारत में राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या क्रमशः है। तो जो है वर्तमान समय में जो भारत में भारत में राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। वर्तमान समय में अट्ठाईस राज्य एवं आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर है अट्ठाईस, संविधान में मूल कर्तव्यों की प्रेरणा किस देश से ली गई? तो मूल कर्तव्यों को किस देश से लिया गया है? तो इसको जो राइट आंसर हो जाएगा आपका, मूल कर्तव्य जो है रूस से लिए गए हैं। तो इसको जो है कहीं के रूस नहीं लिखा होता है, पूर्व सोवियत संघ भी लिखा होता है। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इसका मतलब ही रूस होता है सोवियत संघ का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है उर्वशी जो है यहाँ पर पाई नहीं लग पाई है, जो है टाइपिंग में थोड़ी मिस्टेक हो गई। यहाँ पर उर्वशी लिखा है, उर्वशी के रचनाकार कौन है? तो यहाँ पर ये जो रचना दी गई है उर्वशी, तो उर्वशी के रचनाकार कौन है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा रामाधारी दिनकर हो जाएंगे, Ramdhari Dinkar, option number C सही हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर है आपका तीसवा। तीस में क्या है, अजलान शाह कप किस खेल से संबंधित है? तो अजलान शाह कप जो है किस खेल से संबंधित है ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये हॉकी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर जो है आपको इसमें मिलान करना है, जो सुमेलित नहीं ये बताना है। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? मतलब कौन सा युग्म सुमेलित नहीं। यहाँ पर जो खेल दिए गए हैं इधर खिलाड़ियों की संख्या दी गई, तो आपको बताना है किस खेल में कितने खिलाड़ी हैं। तो कबड्डी में कितने सात होते हैं खिलाड़ी। उसके बाद देखते हैं बास्केटबॉल में जो है पाँच होते हैं, वहीं बेसबॉल में नौ होते हैं। देखा जाए पोलो में, पोलो में नहीं होते हैं, तो इसमें पोलो में शायद चार खिलाड़ी होते हैं। तो इसका जो right answer option number D वाला सही हो जाएगा। इसका आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला सही हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर है बत्तीस, भारत का सबसे पुराना हॉकी टूर्नामेंट कौन सा? तो भारत का सबसे पुराना हॉकी टूर्नामेंट कौन सा है ये बताना है।
तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, हॉकी का सबसे पुराना टूर्नामेंट कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए सही राइट आंसर हो जाएगा, बेटन कप जो है सबसे पुराना टूर्नामेंट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी एक सामान्य, किसी एक सामान्य व्यक्ति के रक्त का पीएच मान स्तर क्या होता है? तो पीएच मान बताना है जो है सामान्य व्यक्ति का पीएच मान कितना होता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये सेवन पॉइंट पैंतीस से से सेवन पॉइंट पैंतालीस तक होता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर है आपका चौंतीस है। चौंतीस में क्या है, प्रकाश संश्लेषण में पर्णहरित की भूमिका भूमिका है। तो प्रकाश संश्लेषण में जो है पर्णहरित की भूमिका क्या है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा चौंतीस का राइट आंसर हो जाएगा, चौंतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा प्रकाश का जो है अवशोषण, प्रकाश का अवशोषण हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डबल रोटी में फुलाव कौन सी गैस से लाया जाता है? यानी कि जो डबल रोटी फूलती है तो इसमें कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? तो इसका सही राइट आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा। कार्बन डाइऑक्साइड जो है कि गैस के द्वारा जो है डबल रोटी फूलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है छत्तीस। छत्तीस में क्या है, नींबू खट्टा किस कारण से होता है? तो नींबू किसके कारण खट्टा होता है ये आपको बताना है। तो इसका छत्तीस का जो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर छत्तीस, छत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा साइट्रिक अम्ल के कारण जो है क्या होता है, नींबू खट्टा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मधुमक्खियों का पालन कहलाता है। तो मधुमक्खियों का पालन क्या कहलाता है? तो मधुमक्खियों का पालन कहलाता है एपीकल्चर। और बाकी ऑप्शन की बात की जाए, ऑप्शन जो दिए गए हैं ये तीन, इनकी बात की जाए तो पीसी कल्चर में क्या है, मत्स्य, मत्स्य का जो है पालन का अध्ययन किया जाता है। वहीं बात की जाए सेरीकल्चर, ये जो सेरीकल्चर दिया है इसमें रेशम कीट पालन का अध्ययन किया जाता है, तो रेशम कीट पालन का अध्ययन किया जाता है। वहीं हार्टिकल्चर, तो इसमें क्या है, बागवानी का अध्ययन किया जाता है, तो ये भी आप लोग याद रखें। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा एपीकल्चर, मधुमक्खियों के पालन का अध्ययन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कोई नाव से नाव से समुद्र में प्रवेश करती है, जब जब नाव कोई समुद्र में प्रवेश करती है तो क्या होता है? जैसे कोई नाव समुद्र में प्रवेश करेगी तो क्या होगा? थोड़ी डूब जाती है, अपरिवर्तित रहती है, या ऑप्शन दिया गया है ऊपर उठना या डूबना, नाव पदार्थ पर ये होता है ऑप्शन। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो ये ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, यानी कि जब नाव समुद्र में प्रवेश करती है थोड़ी ऊपर की ओर उठ जाती है। जब नाव समुद्र में प्रवेश करती है तो क्या होता है, नाव जो है थोड़ी ऊपर उठ जाती है। Option number A right हो, आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतालीस है। उनतालीस में क्या है, क्वेश्चन नंबर उनतालीस है। तो क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु यानी कि वायरस के कारण नहीं होता है? तो ये बताना है कौन सा रोग विषाणु यानी वायरस के कारण नहीं होता है। तो इसमें दिया गया हैजा है, छोटी माता है, यकृत शोथ है, खसरा है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हैजा रोग, ये जो क्या है विषाणु के द्वारा नहीं होता, बाकी ये तीनों जो है किसके द्वारा रोग होते हैं, तो ये जो है वायरस के कारण होते। तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस है। चालीस में क्या है, क्वेश्चन नंबर चालीस है, रात्रि में पेड़ के नीचे सोना हानिकारक है क्योंकि पेड़ छोड़ते हैं। तो पेड़ क्या छोड़ते हैं, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पेड़ क्या छोड़ते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, पेड़ कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर है इकतालीस। इकतालीस में क्या है, दूध उदाहरण है। तो दूध किसका उदाहरण है, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, इमल्सन का उदाहरण है, दूध इमल्सन का उदाहरण है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर है बयालीस। बयालीस में क्या है, डेसिबल। डेसिबल क्या है, तो ये आपको बताना है डेसिबल क्या है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ध्वनि, ध्वनि के स्तर के मापन की इकाई, डेसिबल ध्वनि के स्तर के मापन की इकाई, यानी कि ध्वनि कितनी तेज है इसकी इकाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं तैंतालीस, कंप्यूटर इंस्ट्रक्शन लिखने के के प्रोसेस को डैश कहते हैं। तो क्या कहते हैं, कंप्यूटर इंस्ट्रक्शन लिखने के प्रोसेस को डैश कहते हैं। तो क्या कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, असेंबलिंग कहते हैं। कंप्यूटर के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर है चवालीस। चवालीस में क्या आईसी चिपों का निर्माण किया जाता है, तो किसके द्वारा किया जाता है, सेमीकंडक्टर के द्वारा। आईसी चिप जो किसकी बनी होती है, सिलिकॉन की बनी होती है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, सिलिकॉन की बनी होती है, ये भी आप लोग याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर है पैंतालीस। पैंतालीस में क्या है, एलसीडी का पूरा नाम, यानी कि एलसीडी का पूरा नाम क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एलसीडी का जो है पूरा नाम हो जाएगा लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। इसका ऑप्शन नंबर जो है डी वाला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर है छियालीस। छियालीस में क्या है? छियालीस में औद्योगिक विकास की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र सर्वाधिक विकसित हुआ है? तो जो औद्योगिक जो है क्षेत्र में सबसे ज़्यादा कौन सा क्षेत्र विकसित हुआ है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा उसमें जो है पश्चिमी क्षेत्र उत्तर प्रदेश का जो है औद्योगिक क्षेत्र में सर्वाधिक विकसित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है सैंतालीस। सैंतालीस में क्या है? क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, सैंतालीस में क्या है? सैयद सालार मेला उत्तर प्रदेश के किस जिला में लगता है? तो इसका जो राइट आंसर आंसर हो जाएगा सैयद सलार मेला जो उत्तर प्रदेश के बहराइच ज़िले में लगता है, इसका राइट आंसर बहराइच हो जाएगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश की जो पुलिस का एग्जाम होता है उसमें इस प्रकार के क्वेश्चन मेलों से भी पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, अड़तालीस क्या है? अति लोकप्रिय धार्मिक पत्रिका कल्याण प्रकाशित होती है। तो कल्याण ये कहाँ से प्रकाशित प्रकाशित होती है? तो ये ऋषिकेश से प्रकाशित होती है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उनचास है। उनचास में क्या है? लोकसभा हेतु उत्तर प्रदेश में निर्वाचित सांसद सदस्यों की कुल संख्या कितनी, यानी कि कितने सांसद बनते हैं उत्तर प्रदेश से, तो कुल सांसदों की संख्या कितनी है? लोकसभा सीटें यहाँ पर आपसे पूछी गई हैं, तो कितनी? अस्सी सीट लोकसभा है। वहीं पूछी जाए राज्यसभा तो राज्यसभा सीटें इकतीस हैं। विधान परिषद अगर आपसे पूछी जाए तो हंड्रेड हंड्रेड सीटें हैं, यानी कि सर्वासी सर्वाधिक भारत में कौन से राज्य में लोकसभा सीटें हैं? तो उत्तर प्रदेश में अस्सी, राज्यसभा सीट सर्वाधिक उत्तर प्रदेश में है भारत में सर्वाधिक। वहीं विधान परिषद सीटों की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश में कितनी है? सौ सीटें हैं। और वहीं अगर बात आपसे विधानसभा की बात की जाए, विधानसभा सीटों की, तो कितनी है? चार सौ तीन सीटें हैं। प्लस कितनी हो जाएंगी? यहाँ पर प्लस हो जाएगी, एक एंग्लो इंडियन की है तो चार सौ चार सीटें हो जाएंगी टोटल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है वनों के विनाश का, का जो वनों के विनाश का परिणाम है तो क्या है इसमें? अम्ल वर्षा, वर्षा में कमी और पृथ्वी ऊष्मायन, तो ये सभी इसके कारण हैं। वनों के जो विनाश के परिणाम क्या हैं, तो ये सभी। तो यहाँ पर हमने पचास क्वेश्चन आप लोगों के कंप्लीट कर दिए हैं। आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन वगैरह है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो या अपनी राय वगैरह दे सकते हो। Thank you guys. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।